अगर आपका reconnect 43 inch 4K smart LED TV में मोबाइल हॉटस्पॉट कनेक्ट करने में प्रॉब्लम हो रहा है या फिर वाईफाई कनेक्ट करने में प्रॉब्लम हो रहा है, ये एक रिकनेक्ट का 43 inch smart TV है जिसमें वाईफाई कनेक्ट करना कैसे है और मोबाइल हॉटस्पॉट्स कैसे कनेक्ट करेंगे ये जानेंगे। साथ में ये भी जानेंगे अगर कुछ प्रॉब्लम्स हो रहा है, क्यों कनेक्ट नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है और कैसे इसका सोल्यूशन करते हैं ये जानेंगे। वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय। चैनल पर अगर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि मेरा इस चैनल पर always TV and DTH related videos का अपडेट मिलते रहता है। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपका रिमोट पे होम बटन को प्रेस करना है, ठीक है। होम बटन को प्रेस करना है। होम बटन कौन सा है, यहाँ पे देखिए जो आपका होम वाला सिंबल दे के रखा हुआ है ना, इस वाले बटन को प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आपका सामने कुछ इस तरह से होम स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पे देखिए आप राइट हैंड साइड पे देखिए नेटवर्क सेटिंग एक ऑप्शन मिलेगा आपको। नेटवर्क सेटिंग पे जाना है। यहाँ से आपको नेटवर्क सेटिंग पे जाने के बाद वहाँ से आपको वो सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा। आपको एक मिलेगा आपका वायर्ड कनेक्शन, एक मिलेगा वाईफाई कनेक्शन, ठीक है। तो आपने अगर मतलब मोबाइल हॉटस्पॉट से कनेक्ट करना है या फिर वाईफाई से करना है तो वाईफाई कनेक्शन को सिलेक्ट करना है यहाँ से, ठीक है। यहाँ से सेकंड वाला ऑप्शन जो है वाईफाई, इसे सिलेक्ट कर देना है। इस पर आके ओके करें। इसका बाद यहाँ से आपको कनेक्शन, आपका जो भी डिवाइस आपने कनेक्ट कर रखा है ना, उसका नेम यहाँ से शो हो जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर मोबाइल कनेक्ट किया, मोबाइल का नेम यहाँ से शो हो रहा है। और यहाँ से आपको देखिए पासवर्ड डालने की ऑप्शन आ गया। तो यहाँ से आपको पासवर्ड जो भी है आपका हॉटस्पॉट का या फिर मोबाइल हॉटस्पॉट का या फिर वाईफाई का, वो पासवर्ड को करेक्टली यहाँ पर डालना है। नीचे नंबर की वगैरह है या फिर अल्फ़ाबेट है, इसी को टाइप कर करके आपको डालना है, ठीक है। तो यहाँ से जब भी आप कनेक्ट करें, आपका वाईफाई को ऑन करें या फिर मोबाइल हॉटस्पॉट को ऑन करें करके आप यहाँ से ये प्रोसेस करें, तब बड़ी आसानी से आपका कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से अपना फटाफट जो भी पासवर्ड है इसे टाइप कर लेते हैं। टाइप करके एंटर पे मार ओके करेंगे। तो यहाँ से मैंने अपना जो पासवर्ड है मोबाइल हॉटस्पॉट का पासवर्ड, इसे फिलहाल टाइप कर रहा हूँ। तो टाइप करने के बाद जब कंप्लीट हो जाएगा आपका करेक्ट पासवर्ड टाइप करना, फिर यहाँ से आपको एंटर वाला ऑप्शन मिलेगा। राइट हैंड साइड पे देखिए यहाँ पे एंटर का एक ऑप्शन मिलेगा, उस वाले ऑप्शन पे जाके आपको ओके कर देना है, ठीक है। और इसके बाद अगर यहाँ से आपको कनेक्ट नहीं हो रहा है तो ये क्यों नहीं हो रहा होगा ये भी बताएंगे इस वीडियो में। तो चलिए हम यहाँ से फ़िलहाल एंटर कर देते, ठीक है। तो यहाँ से देखिए आपको एंटर पे ओके करना है। एंटर पे ओके करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से स्क्रीन आ जाएगा। और यहाँ से अगर आपका वाईफाई कनेक्ट नहीं रहा है या फिर आपका मोबाइल हॉटस्पॉट कनेक्ट नहीं हो रहा है ना, तो आपको करना क्या है, आपका टर्म्स एंड कंडीशन आपने एक्सेप्ट किया ये नहीं, ये देखना है, ठीक है। तो यहाँ से मेरा मोबाइल हॉटस्पॉट फ़िलहाल कनेक्ट नहीं हुआ है। तो कनेक्ट नहीं हुआ जिसका रीज़न क्या है, मैंने टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट नहीं किया था। तो चलिए टर्म्स एंड कंडीशन को भी एक्सेप्ट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ से टर्म्स एंड कंडीशन पे जाते हैं और टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ से एक्सेप्ट करेंगे सबसे पहले, ठीक है। तो यहाँ से हम बैक कर लेते हैं। बैक करके एक बार फिर से होम स्क्रीन पे जाएंगे, फिर यहाँ से हम सेटिंग्स पे जाएंगे।
ठीक है। और यहाँ से देखिए टर्म्स एंड कंडीशन वाला जो अपना यूज़र एग्रीमेंट है इसे आपको एक्सेप्ट करना है यहाँ से, ठीक है। यहाँ से देखिए आपको सबसे पहले एक मतलब ऑल को सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट ऑल, और फिर यहाँ से मोड वाला ऑप्शन आएगा, मोड पे एक बार क्लिक करना है। मोड पे क्लिक करने के बाद एग्री वाला ऑप्शन आएगा, फिर आपको एग्री कर लेना है, ठीक। एक बार एग्री करेंगे तो आपको ऐप स्टोर में ले जाएगा यहाँ से, और ऐप स्टोर में जाने के बाद आपका जो भी एप्लीकेशन को अगर कोई एप्लीकेशन अपडेट लेना चाहता है तो एप्लीकेशन क्लिक करते ही अपने आप अपडेट ले लेगा, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से फ़िलहाल चलिए मैं ऐप स्टोर पे आ चुका हूँ, यहाँ से मैं यूट्यूब को अपडेट करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से एक बारी मैं यूट्यूब को अपडेट करने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए, तो यहाँ पर ऐप स्टोर पे यूट्यूब कहाँ है देख लेते हैं हम यहाँ से। और अगर यहाँ से आपको यूट्यूब ना मिले ना तो डायरेक्टली आप वैसे ही यूट्यूब पे जाके अपडेट कर सकते हो, क्योंकि यूट्यूब एप्लीकेशन यहाँ पर अवेलेबल है। देखिए होम स्क्रीन पे, तो यहाँ से यूट्यूब में जाके आपको जस्ट क्लिक करना है। यूट्यूब पे क्लिक करते ही आपको यहाँ से अपडेट स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से यूट्यूब को एक बार क्लिक करता हूँ। यहाँ से यूट्यूब को यहाँ से मैंने क्लिक किया, करने के बाद यहाँ से देखिए ऐप स्टोर पे शो हो रहा है और यहाँ पे अपडेट अवेलेबल दिखा रहा है, सो मैं अपडेट यहाँ से कर सकता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से इसे अपडेट के लिए छोड़ देता हूँ। कुछ सेकंड का टाइम लगेगा, यहाँ से अपडेट हो जाएगा एप्लीकेशन। अपडेट होने के बाद मेरा एप्लीकेशन बन के तैयार हो जाएगा स्टार्ट होने के लिए। एक कुछ छोटा छोटा मिस्टेक होता है जिसका चलते हुए सही कनेक्ट नहीं होता नेट, या फिर यूट्यूब सही नहीं चलता। तो यहाँ से मेरा यूट्यूब अपडेट हो चुका है, जो मेरा यूज़र एग्रीमेंट था इसे भी मैंने एग्री एक्सेप्ट कर लिया और यहाँ से मेरा यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन हो चुका है, नेट भी मेरा कनेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने जाना है reconnect 43 inch 4K smart TV में कैसे नेट कनेक्ट करते हैं, ठीक है।